असलावलेकूम गाइस वेलकम बेक टू माई चाइनल आप लोग देख रहे हैं वफा हैंडवर्क चाइनल आज हम एक बहुत ही प्यारी सी लेश डिजाइन बनाएंगे इस डिजाइन को मैं सिलीप से पर बना रही हूं इसके लिए मैं सिलका यह दागा ले रही हूं यह बहु कैसे बनाते हैं वो नहीं मालूम है उस पर भी मैंने वीडियो बनाई है आप लोग उस वीडियो को देख सकते हैं अब भी हम अपने डिजाइन को शुरू करेंगे सबसे पहले हम वान चेन डबल कुरिश्या लेते हूए पूरे स्लीप से इस तरह से हम बेसलाइन को तयार कर लेंगे इसकी वबल को बनाएंगे मैंने अपनी बेसलाइन को रेडी कर लिया है यहां पर वान चेन लेकी फर्स्ट वाले गयप में एटेच करना है सिंगल कृश्या से फिर हम वान टू ठी फॉर फाइफ चेन ले लेंगे फाइफ चेन लेके वान टू गयप को फिर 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 फि लेंगे फिर बीट्स को लगाएंगे इस तरह से फिर वांचेन इस तरह हम आठ बर लगा लेंगे अपनी बीट्स को अगर आप लोग पहली बार मेरे चानल पर आएंगे तो चानल को सब्सक्राइब कर लीजिए साथ में बेल आइकन जो आएगी उसको प्रेस करके और पर भी किलिक कर लिया करें ताकि मेरी हर नी वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहें एक बार और हम लगा लेंगे एक आट बर लगा के वन चैनल लेंगे वन चैनल लेके हम इस वाले गयप को छोड़ देंगे वान टू थ्री गयप को छोड़ देंगे फिर इस कैप में आटेज करेंगे चोथे कैप में सिंगल कुरिशिया से फिर लेंगे वान टू थ्री फॉर फाइप चैनल ले लेंगे वान टू गयप को छोड़ेंगे तीसरे में आटेज कर देंगे सिंगल कुरिशिया से फिर हम इस तरह से पलट देंगे अपने कपड़े को अब हम अपने beads को attach करेंगे सिंगल कुरिशिय से पिरone,two chain लेंगे,two chain लेके beads को attach करते जाएंगे सिंगल कुरिशिय साथ,one,two सारी beads को इसी तरह से हमें attach कर देना है एक दूसरे क साथ अब हम यहां पर अटेज करेंगे जो हमने 5 बार चैनल लिया था इसमें अटेज कर देंगे सिंगल कुरिशिया से फिर 1, 2, 3 चैनल लेंगे 3 चैनल लेके हम इस जो 5 वाले गैप में अटेज करेंगे सिंगल कुरीशा फिर से पलाट देंगे अपने कपड़े को ऐसे फिर आम जो बीट्स वाला गयप है इसके अंदर रबल कुरीशा बनाएं गे वान टू दो बार बनालेंगे पिर दो चेहिण जो लिया है उसके अंदर बनाएंगे डबल कुरिशा दो बार, फिर बीट्स वाले गैप के अंदर बनाएंगे डबल कुरिशिया, दो बार, फिर चैन वाले गैप में दो बार डबल कुरिशिया, इसी तरह से हम पूरे पे बना लेंगे यहां से यहां तक, फिर लाश्ट वाले बीट्स के गैप में हमें अटेच करना है, दो बार, डबल कुरिशिया बना लेना है, फिर हम इस गैप को छोड़ देंगे, इसमें हमारी सिंगल कुरिशिया बनीती, इसको तो हम छोड़ी देंगे, फिर इस गैप को भी छोड़ देंगे, फिर इसमें ऐस तरह एक सरकल हमारा इस तरह से रेडिव हो गया अब हम वान टु थ्री फूर फाइब चैन ले ले लेंगे फाइब चैन लेके वान टु दो गैब को छोड़ते हुए तीसरे में रटेच करेंगे सींगल कुरिश्या से फिर वान टु थ्री फूर five chain लेंगे five chain लेके हम one two gap को छोड़ेंगे तीसरे में attach करेंगे single crochet से फिर हम one chain ले लेंगे फिर हम अपनी बीट सुक अटेच करेंगे इसी तरह से हम अपनी इस line को complete कर लेंगे फिर इसके उपर हम दूसरी line बनाएंगे सेम ऐसी बनाएंगे जैसी इस circle को मैंने बनाया ऐसे इस circle को भी बना लेंगे फिर इसके उपर दूसरी line बनाएंगे इस तरह से यह line पूरी हो गई अब इसके उपर हम दूसरी line बनाएंगे यहां पर line आके पूरी complete हो गई अब हम one two three four five chain लेंगे five chain लेके one two gap को छोड़ते हुए हम यहां पर attach कर देंगे single crochet से फिर हम one chain लेके अपनी beats को attach करेंगे यहां पर हम दूसरी line को बना रहे हैं यहां पर फिर one chain लेंगे फिर इसी तरह से हम 8 बर अपनी beats को attach कर लेंगे one chain लेते हुए बीच में आठ बर हमें बना लेना है beats के साथ one two three four five six seven eight आठ बर हमने बना लिया अब हम यहां पर attach करेंगे यह जो हमारी दूसरी beats लगी हुई है इसके उपर हमें attach करना है यहां पर सिंगल कुरिशिया से attach करके फिर one two three four five chain लेंगे हम five chain लेके हम one two three four five वाले gap में हम attach कर देना है single कुरिशिया से फिर पलट देना है अपने कपड़े को ऐसे अब हम अपनी beats को attach करेंगे single कुरिशिया अकसार यह one two chain ले लेंगे two chain लेके हम single कुरिशिया लेंगे पूरी beats को इसी तरह से हम attach कर देंगे one two अब हम यहां पे single कुरिशिया से attach कर देंगे फिर हम one two three chain ले लेंगे three chain लेके हम यहां पे attach कर देंगे single कुरिशिया से फिर हम पलट देंगे अपने कपड़े को ऐसे अब हम इस gap में बनाएंगे double कुरिशिया one two फिर तो chain वाले gap में बनाएंगे double कुरिशिया one two इस तरह हम सब के बना लेंगे दो दो बार करके double कुरिशिया कहां तक हमने double कुरिशिया बना ली अब हम one two gap को छोड़ देंगे तीसरे में attach करेंगे single कुरिशिया से फिर हम single कुरिशिया बनाएंगे अब हम सारे double कुरिशिया के उपर single कुरिशिया बना लेंगे हम यहां तक बना लेंगे single कुरिशिया फिर यहां से हम फिर से कर पर हमने अठेज कर दिया अपनी विट्स को अब हम यहां पे फिर से अठेज करेंगे इसकी उपर के यहां पर यह ही जो हमने दूसरी अपनी बीट्स के लगा ही इसकी उपर ही हम have है से करना है सिंगल कुष्छया से फिर हम वन तूर फूर है पाइक चैन लेते हुए, वान, टू, त्री, फॉर गैप को छोड़ेंगे, पाच वे में अटेच कर देंगे सिंगल कुरिशिया से, फिर से प्लट देंगे अपने कपड़े को ऐसे, फिर हम सिंगल कुरिशिया से अटेच करेंगे अपनी बीट्स को, फिर टू चैन लेते करेंगे जहां पर हमारी बीड़ को हम इस तरह से रखेंगे जहां पर झुक रहा है बडाबर से वहीं पर सिंगल कुरिश्य बना देंगे जहां हम तरह से आटैज कर देंगे फिर vandolo ऑद को छोड़ देंगे तीसरे प्रुशा देंग थित्ल के कप्रे को फिर उस घ्याप में बनाएंगे डबल कुरिशिया, दो बार बनाएंगे डबल कुरिशिया, इसी तरह से हम अपनी दूसरी लाइन को बनाते हुए जाएंगे, इसके उपर तीसरी लाइन भी हम ऐसी बनाएंगे जैसी दूसरी लाइन को बना रहे हैं हम ऐसी सेम बना लेंगे इस तरह से हमारी स्लीट से बनके तयार हो गई मैंने दूसरी लाइन बनाने के बाद तीसरी लाइन को भी सेम ऐसी बना लिया इस तरह तो आप लोगों कैसी लगी डिजाइन ज़रूर बताईएगा अगर डिजाइन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दिया करें साथ में चाइनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे प्रेस करके और पी भी किलिक कर लिया करें ताकि मेरी हरने वीडियो की निटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे और मैं इस डिजाइन की इंशालला नेक पे भी शेयर करूँगी कैसे इस डिजाइन को बनाते हैं तो आप लोग ज़रूर उस वीडियो को देखिएगा मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में इसी किसी प्यारी सी डिजाइन के साथ तब तक के लिए लाँ आफिस